नमस्कार आप देख रहे हैं एजटीवी बिहार न्यूज मैं आपके साथ रंजिता मिश्रा अभी मैं मौजूद हूँ जहानाबाद के विसुनपूर ओकरी में और यहां पर एक भव्य मंदिर का निर्मान हो रहा है जैसा कि आप देख रहे हैं पीछे हमारे मंदिर को बहुत ही खुबसूरत बहुत ही खुबसूरत स्ट्रक्चर दिया गया है और देखने में भी काफी खुबसूरत है लोगों का कहना है यह सुरे मंदिल बन रहा है यह मंदिर कौन बना रहा है यहां के लोगों से जानेंगे आए यहां के काड़ीगर से मिलते हैं और उनसे जानते है यह मंदिर निर्मान में उन्हें कितने दिनों का समय लगेगा और अभी कितने दिनों से यहां पर यह काड़े कर रहे हैं तो आईए क्या नाम है आपका मेरा नाम विसु है आप यह बताए कि आप कहां से आए हैं बंगाल से बंगाल से आए हैं इस मंदिर को कब से आपने बना हो जाएगा इसका जो नक्सा है वो कॉन बनाया है यहां का जो सब्सक्राइब की यहां की गाउंवाले आपको सपोर्ट करते हैं बहुत अच्छा था मधाज बाद है यहां के ग्रामीनों से भी मिलेंगे और उनसे जानेंगे यह निवासी लोग है वो लोग चंदाई कठा करके बना रहे हैं या फिर नेता यह समाजीक करता कौन है इसके पीछे आए मिलते हैं लोगों से तो यह बताएं यह जो मंदिर है इस मंदिर का निर्मान यहां के गाउंवाले मिलकर के बन वारे हैं या फिर कोई पॉलिटीशियन समाज कारे करता या फिर कोई और है नहीं वहां कि दो पती है संपर्दावाबु उनके बेटा सती स्वाबु ने बनवा रहा है सती स्वाबु किस चीज़ का उद्योग है उनलों का किस चीज़ का विजनस है दवा के फैक्टरी कौन सा दवा वेलकम है गलफा सती वाबु ने मंदिर का निर्मान कर रहे है इससे आप लोग के बीच में कितना उस्सा है बहुत उस्सा है मैडम बहुत का भागे बदल गया किसमत बदल गया गाउं का सुर्ज मंदिर बन रहा है जैसा कि आप पता चला कि एलकम का एमानेजिंग डारेक्टर के दौरा ही ये मंदिर का निर्मान किया जा रहा है सतीज भावू तो ये बताएए इस मंदिर के बनने से आप लोगों के बीच में गाउवासियों के बीच में कितना उस्सा है बहुत उत्सा है मेडम, बहुत सब लोग खुस हैं, पूरा गाउं वासी खुस हैं, वाजू में अपना ये सूर्ज मंदिर है, ये तलाव हो गया, अपना छेट वी, इसमें तलाव का तलाव बनाया जा रहा है, इसके लिए कि छेट भी कर सकते हैं लोग, गाउं के लोग, या यहां के लोगों का कहनाम है, कि संप्रदा बावु का बेटा, सतीस बावु यहां के मंदिर का निर्मान कराए हैं, तो कुछ और यहां के काड़े निर्मान के लिए, यहां की उन्नती के लिए उन्होंने क्या क्या किया है, बता सकेंगे? सब्सक्राइब जो है मंदिर बनवाए हैं और इस तरह से गांग घर के लिए यह जो गली बना हुआ है तो यह सब सब्सक्राइब जो अच्छी सब्सक्राइब कर दो मंदिर तीन तीन मंदिर अधे मंदिर ठाकवाली में जो शुद्रमाश बन रहा है शो इसके पहले भी यह था था ज़िए अस्थाप्ता मूर्थ आई थी ठावरी अधि मंदिर के अलावा क्या क्या किया है यहां को रोजगार दिया है जैसा कि आप देख रहे हैं इस दुर्गा मंदिल का भी निर्मान जो की में रोड पर बनाया गया है और इसका भी निर्मान सतीजी में करवाएं है सतीजी के चैट फर्मा के मडी है उनके द्वारत तीन मंदिरों का निर्मान इस गाउं में कराया गया है जैसा कि मैंने आपकों दो मंदिल पहले भी रिखाया है और ये तीसरा मंदिर है जो की में मार्केट में है और में रोट पे ही है मादुर्गा का मंदिर दूर्गा मंदिर का निर्मान तो पांच साल पहले हुआ था भावन बन गया था सब उसके बाद मूर्ति की अस्थापना सतीस वावू की एंगे सतीस वावू के बारे में कुछ परिचाए आप देंगे समाज से भी है यहां संपर्दा वावू जो मानिय दुग पती हुए हो क्री के उन्हीं का बच्चा हुए हूँ वह वह विकास काज में अथी करते हैं तो वह सिर्फ मंदिर का निर्मान के हैं कि आप कुछ और भी कारिय देखते हैं उधर सुर्ज मंदिर का निर्मान करवा रहे हैं इधर दुर्गाजी के अस्थापना वही करवाए थे मूर्ति दिये थे टाइल सी सब गेटेट सब उन्हीं का है इस सब उन्हीं का देन है कि कुरोना काल में तो आउत्सा है देखिन लिए कि जब भागवाने न तो जैसा कि आपने सुना और देखा इस भव्य मंदिर का शुड़े मंदिर जो बन रहा है काफी खूबसुरह थे जहां पे बंगाल से लोग आये हैं बनाने के इसका निर्मान जो कर रहे हैं वो बंगौली हैं क्कुलकता से आये हैं और काफी मेहनत से पिछले डेर साल से इसमें काम चल रहा है लोगों के बीच भी खासा उत्सा देखने को भी मिल रहा है साथ ही मैं आपको ये बता दू यह जो मंदिर है इस मंदिर का निर्मान और ऐसा ही एक और मंदिर है जिसे में थोड़ी देर के आपको फिर से रूबरू करवाऊंगी तो ये जो मंदिर है ना ये मंदिर आपको एलकम के मैनेजिंग डारेक्टर सतीश बाबू बन रहे हैं तो आए उनसे भी संपर्क करने का हम लोग कोशिश करेंगे जैसे ही संपर्क होता है हमारे चैनल के द्वारा आप ये देख सकते है दन्यवाद